Hello student, good morning to all of you. जैसे केमिस्ट्री क्लासेस में आज आपका फिर से स्वागत है। स्टूडेंट, आज हम एक बहुत ही ज़्यादा बेसिक टॉपिक, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक क्वांटम नंबर के ऊपर डिस्कस करने वाला है। ये जो क्वांटम नंबर टॉपिक है आपके हर क्लास में बार बार यूज होते रहेगा, तो ये आपके केमिस्ट्री पढ़ने के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा आपके लिए बेसिक पार्ट है। ठीक है, तो इसको जानना हर स्टूडेंट को बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज हम जानेंगे क्वांटम नंबर के बारे में। ठीक है, तो ये क्वांटम नंबर होता क्या है? जैसे अगर हम क्वांटम नंबर वर्ड आया कहाँ से, जैसे हम किसी भी structure of atom की बात करते हैं, जो एटम के में जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रेजेंट रहते हैं। ठीक है, इसके लिए अलग अलग साइंटिस्ट ने इनके पोजीशन को, इसकी एनर्जी को बताने का अलग अलग मॉडल दिया। जैसे सबसे पहले कौन आया, थॉमसन मॉडल आया। ठीक है, थॉमसन इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन पोजीशन बताया। उसी तरह कौन आया, रदरफोर्ड। रदरफोर्ड ने अपने मॉडल के थ्रू जो गोल्ड फॉइल वाला मॉडल था अल्फा पार्टिकल, उसके बेसिस बताया कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन या न्यूट्रॉन का पोजीशन कहाँ होता है। ठीक है, और लास्ट में जो नील्स बोर थे उन्होंने एग्जैक्टली बताया या अच्छे से एक्सप्लेन किया कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का पोजीशन क्या होता है। ठीक है, तो उन्होंने क्या बोला कि जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है, जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं वो तो क्या होते हैं, न्यूक्लियस के सेंटर में होते हैं। ठीक है, यहाँ क्या होंगे, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और इस सेंटर के चारों ओर क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन। ठीक है, मतलब जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो न्यूक्लियस के चारों ओर लगातार क्या करते हैं, राउंड करते रहते हैं, स्पिन करते रहते हैं। ठीक है, तो ये क्या था, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का पोजीशन। तो नील्स बोर ने क्या बोला कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो न्यूक्लियस के चारों ओर लगातार क्या करते रहते हैं, राउंड करते रहते हैं या घूमते रहते हैं। ठीक है, उसी तरह इसी को श्रोडिंजर ने इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी को बताने की कोशिश की। ठीक है, इलेक्ट्रॉन वास्तव में एग्जैक्ट उसका पोजीशन क्या है, क्योंकि वो तो क्या है, तो वेव और पार्टिकल दोनों की तरफ मूव करते रहते हैं। ठीक है, क्या डी ब्रोगली ने बोला था ये वेव एंड पार्टिकल दोनों की तरफ बिहेव करती है। ठीक है, श्रोडिंजर ने उनका वेव इक्वेशन भी दिया था। ठीक है, अब इसको बताने के लिए यहाँ एक नया वर्ड आया ऑर्बिटल। जैसे ऑर्बिटल जब इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी, ठीक है, प्रोबेबिलिटी मतलब बताया जाता है कि इलेक्ट्रॉन तो लगातार राउंड कर रहा है, ठीक है, ये 3D dimension में है, तीनों डायरेक्शन, तो एग्जैक्ट उसकी प्रोबेबिलिटी कहाँ है, कहाँ वो मैक्सिमम मिलेंगे, तो उसी के बेसिस ऑर्बिटल वर्ड आया। जैसे ऑर्बिटल क्या होता है, S, P, D और F। तो अभी इसको हमें डिटेल में नहीं जानना है, हम तो क्या पढ़ने वाले हैं, क्वांटम नंबर। तो ये मैं बताने की कोशिश कर रहा था क्वांटम वर्ड कहाँ से आया। तो नील्स बोर ने तो बोल दिया कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं लगातार न्यूक्लियस के चारों ओर राउंड करते रहते हैं, ठीक है। तो आज हम एग्जैक्ट जानने की कोशिश करेंगे तो इलेक्ट्रॉन अगर राउंड कर रहा है तो वास्तव में वो किस पोजीशन पे है, ठीक है, किस पोजीशन पे है, उसकी एनर्जी क्या है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, उसका शेप क्या है, ठीक है, उसको जानने की कोशिश करेंगे। जैसे हाइजेनबर्ग, ये हाइजेनबर्ग का आप प्रिंसिपल पढ़े तो हाइजेनबर्ग बोला था कि किसी electron same time exact time पे उसकी पोजीशन और मोमेंटम को सेम टाइम में डिटरमाइन करना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो आज हम उसकी एनर्जी या पोजीशन को डिटरमाइन करने की कोशिश करेंगे। तो अगर जैसे ये कोई इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन कोई घूम रहा है, मान लो ये कोई इलेक्ट्रॉन है, इस इलेक्ट्रॉन की अगर पोजीशन, ठीक है, उसके शेप, स्ट्रक्चर, उनकी एनर्जी और ओरिएंटेशन ऑफ ऑर्बिटल, अगर किसी इलेक्ट्रॉन की हम पोजीशन, ठीक है, उसका पोजीशन कहाँ है, कहाँ रख के घूम रहा है, ठीक है, उसकी एनर्जी, अगर घूम रहा है तो वो कितनी एनर्जी से क्या कर रहा है, घूम रहा है, ठीक है, साथ ही उसका स्ट्रक्चर, वो कैसे शेप में है, ठीक है, उसका शेप क्या है, उसका एग्जैक्ट शेप क्या है, ये इसका स्ट्रक्चर क्या है। तो अगर किसी इलेक्ट्रॉन की अगर हम इन सभी प्रॉपर्टी को, ठीक है, इन सभी प्रॉपर्टी को अगर हम जानना चाहते हैं, निकालना चाहते हैं, डिटरमाइन करना चाहते हैं, तो हमें कुछ नंबर की क्या होती है, आवश्यकता होती है, ठीक है। तो ये वर्ड क्या है, ये नंबर क्या है, यही क्या कहलाते हैं, क्वांटम नंबर। ये क्वांटम वर्ड किससे आया था, श्रोडिंगर ने प्रोबेबिलिटी और ऑर्बिटल बताने के लिए क्वांटम वर्ड है, क्वांटम थ्योरी, ठीक है, क्वांटम थ्योरी भी बोला जाता है। तो हमने क्या बोला कि किसी भी इलेक्ट्रॉन की पोजीशन, ठीक है, उसका momentum, energy, shape, structure determine करने के लिए जिन नंबरों की हमें आवश्यकता पड़ती है, ठीक है, उसी को हम 4 नंबर के बेसिस पे डिवाइड कर दिया है, उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, क्वांटम नंबर। तो आज हम जानने की कोशिश करेंगे इलेक्ट्रॉन का एग्जैक्ट पोजीशन कहाँ है, ठीक है, उसकी एनर्जी कितनी है, वह उसका शेप क्या है। तो ये जो क्वांटम नंबर है, इसी क्वांटम नंबर को क्या किया जाता है, मैंने क्या बोला कि क्वांटम नंबर जनरली क्या होते हैं, 4 टाइप्स के होते हैं। तो पहला होता है जो quantum number, principal quantum number, ठीक है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। दूसरा क्या होता है, एजीमुथल क्वांटम नंबर। तीसरा क्या होता है, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। और चौथा क्या होता है, स्पिन क्वांटम नंबर। ठीक है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर को एन से, एजीमुथल एल से, मैग्नेटिक एम से, और स्पिन क्वांटम नंबर को किससे शो किया जाता है, एस से। ठीक है, तो जनरली ये 4 क्वांटम नंबर होते हैं। ठीक है, ये जो क्वांटम नंबर है ये हर क्लास में आपको बार बार यूज होते रहेगा। ठीक है, और आपके सिलेबस में तो क्वेश्चन इससे बनेंगे ही, साथ में कंपटीशन एग्जाम में भी इससे हर बार हर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि ये जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, ठीक है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, ये क्या होता है, एन। ठीक है, तो नाम से क्लियर है प्रिंसिपल। ठीक है, अच्छा यहाँ पे मैं और एक चीज़ बता दूँ, जैसे मैं बोला कि अगर किसी भी मतलब इलेक्ट्रॉन के हमको उसके एग्जैक्ट पोजीशन ज्ञात करना है, ठीक है, जैसे मान लो अगर हमें किसी इंसान का, ठीक है, किसी इंसान को हमें खोजना है, उसका एड्रेस पता करना है, ठीक है, मान लो अगर हम किसी इंसान का एड्रेस पता करना है तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले ये पता करने की कोशिश करते हैं कि उसकी वो किस कंट्री में रहता है। ठीक है, पता चल गया किस कंट्री में रहता है। मान लो जैसे हम एड्रेस खोज रहे हैं किसी का, सबसे पहले हम क्या पता करते हैं, उसका क्या पता करते हैं, वो इंसान किस कंट्री में है। ठीक है, किस कंट्री में है पता करते हैं कि अच्छा हम किसी को खोजते हैं तो पता करते हैं कि सबसे पहले तो यही जानने की कोशिश करते हैं वो कौन से देश का निवासी है। ठीक है, कंट्री पता चल गया तो हम जैसे मान ले पता चल गया कि वो इंडिया का है। ठीक है, तो उसके बाद हम लोग जानने की कोशिश करते हैं अच्छा वो कौन से स्टेट का है। ठीक है, कौन से स्टेट का है। ठीक है, ठीक है, तो हम बड़े से नीचे की ओर बढ़ते हैं। अच्छा, हम पता चल गया कि वो छत्तीसगढ़ का है, तो उसके अगले नंबर में क्या खोजेंगे, अच्छा तो वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में रहता है। जैसे छत्तीसगढ़ में पता चल गया, अब छत्तीसगढ़ कौन से डिस्ट्रिक्ट में पता रहता है, मान लिया जाए वो किसी भी जिले, चाहे रायपुर, बिलासपुर या मान लो जसपुर में रहता है, तो हमको पता चल गया वो जसपुर जिले के निवासी है। ठीक है, जसपुर जिले के निवासी है, तो हमको पता आप खोज लेंगे कि ये कौन सा होम, घर कहाँ है उसका, कौन सा मोहल्ला में है, कौन सा पारा में है। ठीक है, उसका एग्जैक्ट घर कहाँ है जसपुर में, वो कौन से वार्ड में रहता है, उसका एग्जैक्ट घर का हमको पता चल गया। ठीक है, वो कहाँ रहता है, उसका एग्जैक्ट पोजीशन, एग्जैक्ट घर, ठीक है। सेम इसको मैं क्यों बता रहा हूँ, जैसे हम किसी भी व्यक्ति का एड्रेस खोजने के लिए हम सबसे ऊपर से नीचे को जाते हैं, मतलब सबसे पहले जानेंगे कौन सा देश रहता है, उसके बाद जानेंगे वो कौन सा राज्य का है, उसके बाद कौन से जिले का, उसके बाद जान जाएंगे कि अच्छा कौन सा मोहल्ला या पारा में रहता है, उसका घर कहाँ है, ठीक है। उसी तरह ये जो क्वांटम नंबर हम देख रहे हैं चारों N L M S, ठीक है, ये भी वास्तव में किसी भी इलेक्ट्रॉन की पोजीशन डिटरमाइन करता है। एन मतलब बताता है कि वो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन किस सेल में है, ठीक है। एल बताता है कि वो कौन से ऑर्बिटल में, जैसे हमको पता चल गया कि वो कौन से सेल में है, ठीक है, के एल एम एन कौन से सेल में। उसके बाद हम जानने की कोशिश करेंगे कि इलेक्ट्रॉन एल क्या बताता है कौन से ऑर्बिटल में है, एस ऑर्बिटल में, पी ऑर्बिटल में, डी ऑर्बिटल में है कि एफ ऑर्बिटल में। अब हमको पता चल गया, मान लो कोई इलेक्ट्रॉन पी ऑर्बिटल में है तो पी में तो कितने होते हैं, तीन होते हैं, पी एक्स, पी वाई और पी जेड, ठीक है। तो एम क्या बताता है कि कौन से वो सब ऑर्बिटल में है, ठीक है, क्या है सब ऑर्बिटल में, कि वो पी एक्स में है कि पी वाई में है कि वो पी जेड में है। अब हमको पता चल गया मान लो पी जेड में है, ठीक है, मतलब अब हमको पता चल गया डिस्ट्रिक्ट में। तो लास्ट में हम देखेंगे अच्छा पी जेड में है तो वास्तव में उसकी पोजीशन क्या है, ठीक है, क्या वो क्लॉकवाइज घूम रहा है या फिर उसका एंटी क्लॉक। तो स्पिन बताता है कि वो कैसे घूम रहा है, ठीक है, क्लॉकवाइज घूम रहा है कि एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो पता चल गया कि क्वांटम नंबर 4 N L M S की क्या क्या मतलब क्या क्या जानकारी मिलती है इससे, या क्यों चार क्वांटम नंबर के बेसिस में हमें क्या क्या की जानकारी मिलती है। फिर भी हमें इसका अभी डिटेल से देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं एन, ठीक है। तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर एन क्या बताता है, किसी भी इलेक्ट्रॉन का एग्जैक्ट पोजीशन, इलेक्ट्रॉन का क्या बताता है, पोजीशन बताता है, ठीक है, उसकी एनर्जी के बारे में बताता है, उसका शेप या स्ट्रक्चर के बारे में बताता है, ठीक है। और सबसे पहले तुम सबसे बड़ी बात तो मैं बताया कि जो एन है, ठीक है, उसके द्वारा हमको ये पता चलता है कि इलेक्ट्रॉन किस सेल में है, ठीक है, किस सेल में है। जैसे मान अभी हम डायग्राम बनाए थे, जैसे नील्स बोर ने क्या बोला था, ये न्यूक्लियस है, एन बराबर 1 में क्या हो गया, K shell, L shell, M shell और ये क्या होता है एन सेल, ठीक है। अगर एन की वैल्यू 1 है तो के सेल आया, एल एन की वैल्यू 2 है तो एल सेल, 2 तो एल सेल, एन की वैल्यू 3 तो एम सेल, एन की वैल्यू 4 तो क्या आएगा एन सेल, ठीक है। तो हम लोग पता चल गया अगर एन की वैल्यू 1 आएगा तो के सेल आएगा, मतलब इलेक्ट्रॉन एन की वैल्यू अगर 1 आया तो हमको पता चलेगा इलेक्ट्रॉन कौन से सेल में है, के सेल में है। 2 आया तो हमको पता चलेगा एम सेल में है, ठीक है।
एन की वैल्यू 3 आया तो हमको पता चल गया कि एम सेल में है, 4 आया तो पता चल जाएगा कि एन सेल में है, ठीक है। मतलब हमको पता चल गया कि वो कौन से ऑर्बिट में है, ठीक है, कौन से कक्षा में क्या कर रहा है, वो घूम रहा है, कि इलेक्ट्रॉन के सेल में है कि एल सेल में है, एम सेल। तो सेल के बारे में कौन बताता है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। और आपको ये भी पता है कि नील्स बोर ने जितने भी ऑर्बिट हैं, ठीक है, वो एक ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, ठीक है, मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने रह सकते हैं, ठीक है। उसके लिए एक रूल भी बनाया था, वो रूल क्या था, 2n square, ठीक है, 2n square. तो अगर हम 2n square की जगह n की वैल्यू 1 रखेंगे तो कितना आएगा, 2 इलेक्ट्रॉन, 2 रखो 4 8 18 एंड 32। तो ये भी सबको पता है कि के सेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, 2, एल सेल में 8, एम सेल में 18 और एन सेल में 32, ठीक है। तो आपको पता चल गया कि जो इस प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन की क्या बताता है, पोजीशन को बताता है कि वो कौन से सेल में है, ठीक है। अब जैसे हमने पता चल गया सेल में, मतलब हमको पता चल गया कि वो जो इंसान है वो कौन से देश में रहता है, ठीक है। उसी तरह हमको पता चल गया कि इलेक्ट्रॉन कौन से सेल में है, ठीक है, मान ले ए के सेल में है, एल सेल में। तो अब हमको सेल पता चल गया, अच्छा वो कौन से सेल में है, तो दूसरे अब हम क्या जानेंगे वो ऑर्बिटल कौन से में, अच्छा ठीक है, वो के सेल में है या एल सेल में। तो अब नेक्स्ट हम जानने की कोशिश करेंगे कि इलेक्ट्रॉन कौन से ऑर्बिटल में है, ठीक है। तो जो एल है जो एजीमुथल क्वांटम नंबर है, ये वास्तव में क्या बताता है कि इलेक्ट्रॉन कौन से ऑर्बिटल में प्रेजेंट है, ठीक है। ऑर्बिटल के बारे में बताता है कि इलेक्ट्रॉन कौन से ऑर्बिटल में प्रेजेंट है, ठीक है। तो अगर हमें n की वैल्यू पता है तो हम L की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। तो इसके लिए फॉर्मूला हो जाता है L के लिए 0 to n - 1, ठीक है। अगर हम L के लिए एजीमुथल क्वांटम नंबर फॉर्मूला देखें तो क्या हो जाता है 0 to n - 1। तो जैसे अगर मान लो n की वैल्यू 1 है, क्या हो जाएगा, पूरा 0 ही हो जाएगा। अगर n की वैल्यू 2 है तो 0 से 2 कितना आएगा, 0 1, दो वैल्यू आएगा 0 1, ठीक है, 0 और 1। उसी तरह अगर n की वैल्यू 3 है तो 0 to n - 1 में रखो 0 to 3 - 1, 3 से 1 कितना है 2, मतलब 0 1 2, वैल्यू क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा, L की वैल्यू 0 1 2, अगर N की वैल्यू 2 है तो L की वैल्यू क्या हो जाएगा 0 1 2, ठीक है, 0 1 2। तो ये किसकी वैल्यू हो जाएगी, L की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। तो हम अगर हमें N की वैल्यू दिया है तो हम किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, 0 to n-1 से L की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। अब यहीं पे और एक चीज बताऊंगा कि अगर L की वैल्यू 0 है, L की वैल्यू 1 है, L की वैल्यू 2 है और L की वैल्यू 3 है, ठीक है, तो L की वैल्यू 0 है मतलब वो कौन से सब सेल के बारे में बता रहा है, कौन से ऑर्बिटल के बारे में बता रहा है, S, ठीक है। अगर L की वैल्यू 0 आया तो हमको पता चल जाएगा कि जो इलेक्ट्रॉन है वो S orbital में प्रेजेंट है। उसी तरह L की वैल्यू 1 है तो हमको पता चल जाएगा इलेक्ट्रॉन P orbital में है, 2 है तो क्या हो जाएगा S P D, D orbital में है, और L की वैल्यू 3 है तो F orbital में प्रेजेंट है, ठीक है। तो L की वैल्यू के द्वारा हम उसके ऑर्बिटल के बारे में बता सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन किस ऑर्बिटल में प्रेजेंट है। जैसे हमें पता चल गया कोई इंसान कि कौन से देश में, जैसे इंडिया में पता चल गया तो हम फिर पता करने की कोशिश करेंगे कि इंडिया के कौन से स्टेट में रहता है, छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में, तमिलनाडु में, किसमें, ठीक है। तो हम कंट्री के बाद स्टेट को भी आसानी से पता चल। उसी तरह हम L की वैल्यू पता है तो हम L की वैल्यू भी निकाल सकते हैं फॉर्मूला से, और L की वैल्यू पता चल गया तो हमको पता चल जाएगा कि वो कौन से ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, ठीक है। अगले नंबर में जाएंगे मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। तो जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है, नाम से क्लियर है क्या है, मैग्नेटिक स्प्लिटिंग, ठीक है। तो अगर कोई ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है उसको अगर हम मैग्नेटिक फील्ड में रख दें, ठीक है, तो उसमें जो स्प्लिटिंग होता है, ठीक है, सबको पता है उसको क्या बोला जाता है, जीमन इफेक्ट, ठीक है, जीमन इफेक्ट, उसको क्या बोला जाता है, जीमन इफेक्ट। तो अपने मैग्नेटिक फील्ड के बेसिस में क्या हो जाता है, स्प्लिट हो जाता है। जैसे पी ऑर्बिटल क्या होगा, P x, P y, P z, D orbital क्या होता है, D x y, D y, Z d z x d x square y square d। ठीक है, तो क्या हो गया, स्प्लिट हो गया, इस पी ऑर्बिटल स्प्लिट हो गया, डी ऑर्बिटल क्या हो गया, स्प्लिट हो गया। अब यहाँ जानने की कोशिश करेंगे कि अगर हमको L की वैल्यू पता है तो हम M की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए भी क्या होता है, छोटा सा फॉर्मूला होता है। L की वैल्यू पता है तो हम M की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं। ठीक है, इसके लिए भी फॉर्मूला होता है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, -L to plus L। ठीक है, -L to plus L। और इसका और एक फॉर्मूला होता है 2l plus 1। दोनों ही फॉर्मूला से हम क्या कर सकते हैं, m की वैल्यू निकाल सकते हैं। ठीक है, जैसे हम देखते हैं, मान लिया जाए L की वैल्यू कितना है, 0। ठीक है, L की वैल्यू कितना आएगा, 0। तो इसमें फॉर्मूला रखेंगे तो L की m की वैल्यू फॉर्मूला है m के लिए, तो m की वैल्यू भी तो 0 0 कितना है, 0 ही। ठीक है, 0 ही आ रहा है, मतलब वो कौन से ऑर्बिटल के बारे में बता रहा है, S। सबको पता है S एक ही ऑर्बिटल होता है, और वैल्यू भी एक ही आ रही है, मतलब कौन से ऑर्बिटल के बारे में होता है, S। अगर L की वैल्यू 1 लिए हम लोग तो फॉर्मूला से निकालो, 2l plus 1 से कितना हो जाएगा, 2 इंटू 1 प्लस 1 कितना आएगा, 3। और इस फॉर्मूला से ही रखो L की वैल्यू, तो क्या हो जाएगा, -1, L क्या है 1, -1 2 प्लस 1 प्लस 1। अब -1 और 0 प्लस 1 के बीच दूसरी नंबर क्या होगा, -1 0 प्लस 1। तो फॉर्मूला से भी देखो कितनी वैल्यू है, 3, तो पहला 1 2 और क्या होगा 3। तो अगर L की वैल्यू 1 होगा तो M की वैल्यू क्या होगा, -1 0 प्लस 1। ठीक है, और सबको पता है L बराबर 1 है, मतलब कौन से ऑर्बिटल के बारे में बता रहा है, पी ऑर्बिटल। अभी लिखे थे हम लोग पी ऑर्बिटल के बारे में बताते हैं। और इसका M 3 भाग में टूट गया। और ये भी चीज़ जानते हैं हम लोग कि जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर होता है पी ऑर्बिटल क्या होता है, px py pz। ठीक है, तो पता चल गया कि कैसे वो सब ऑर्बिटल के बारे में बताता है। ठीक है, कैसे वो सब ऑर्बिटल के बारे में बताता है कि इलेक्ट्रॉन वास्तव में अगर पी ऑर्बिटल में है तो कौन से पी ऑर्बिटल में है, px में है कि py में है कि pz में है। अगर हम इसी तरह और एक बार देखते हैं, L की वैल्यू अगर 2 हो तो -L to plus L से निकालो कितना आएगा, -2 2 + 2, तो -2 और +2 के बीच कौन कौन से नंबर हो गए, -2 -1 0 +1 +2, मतलब इसकी कितना आ रहा है 1 1 2 3 4 5 वैल्यू। इस फॉर्मूला से भी निकाल के देखो, 2l + 1 से 2 × 2 + 1 कितना आ रहा है 5, ठीक है, मतलब यही पांचों वैल्यू होंगे, -2 -1 0 +1 +2। और सबको पता है एल की वैल्यू 2 है, मतलब कौन सा ऑर्बिटल के बारे में बताता है डी, और डी ऑर्बिटल कितने होते हैं 5, dxy dyz dzx dx square y square और dz square, ठीक है। तो हमको पता चल गया कि अगर हमें L की वैल्यू दिया रहे तो हम M की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं, और M की वैल्यू के द्वारा हमें उस सब ऑर्बिटल के बारे में पता चल रहा है कि अगर कोई इलेक्ट्रॉन पी ऑर्बिटल में है तो कौन से पी ऑर्बिटल में, px में है कि py में है कि pz में है। उसी तरह अगर कोई इलेक्ट्रॉन डी ऑर्बिटल में है तो हमको पता चल जाएगा कि इलेक्ट्रॉन कौन से डी ऑर्बिटल में, dxy में, yz में है, dzx में है, किस में है, ठीक है। तो ये क्या था मैग्नेटिक क्वांटम नंबर m की वैल्यू। लास्ट क्या बच गया था हमारा स्पिन क्वांटम नंबर। तो लास्ट अब हमको सब कुछ पता चल गया कि इलेक्ट्रॉन वास्तव में है कहाँ, कौन सा सब ऑर्बिटल। तो लास्ट में देखेंगे उसका एग्जैक्ट पोजीशन क्या है, कि अगर कोई इलेक्ट्रॉन है न्यूक्लियस के चारों घूम रहा है, ठीक है, तो वो कैसे घूम रहा है, वो क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है, कि एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है। वो जो इलेक्ट्रॉन है, जैसे मान लो यहाँ कोई इलेक्ट्रॉन आए, यहाँ इलेक्ट्रॉन आए, हमें इस इलेक्ट्रॉन के बारे में पता करना था, पोजीशन पता चल गया कि अच्छा ये डी ऑर्बिटल में है, ठीक है, डी ये भी पता चल गया कि चलो ये dyz में है, ठीक है। तो अब इसका डायरेक्शन देखेंगे कि ये जो जैसे हम देखे थे ये घूम रहा है तो क्लॉकवाइज घूम रहा है कि एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है। तो वो किसके द्वारा पता चलता है, स्पिन क्वांटम नंबर के द्वारा, ठीक है। तो अगर कोई इलेक्ट्रॉन, अगर किसी इलेक्ट्रॉन का स्पिन, ठीक है, अगर क्लॉकवाइज होगा तो उसकी वैल्यू क्या रखा गया, एस की वैल्यू प्लस हाफ। अगर कोई इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, रोटेट कर रहा है, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज राउंड कर रहा है, रोटेट कर रहा है, तो उसकी वैल्यू क्या है, माइनस हाफ। तो हमको पता चल गया कि इलेक्ट्रॉन घूम कैसे रहा है, क्लॉकवाइज घूम रहा है कि एंटी क्लॉकवाइज। तो उसके स्पिन के बारे में कौन बताता है, स्पिन क्वांटम नंबर, ठीक है। मतलब हम पता करने की कोशिश करते हैं कि इलेक्ट्रॉन कहाँ है, उसकी एग्जैक्ट पोजीशन कहाँ है, उसका शेप क्या है, ऑर्बिटल का शेप क्या है, उसकी एनर्जी क्या है, उसका स्ट्रक्चर क्या है। तो पता चल गया कि हमको पता चल गया अच्छा वो डी ऑर्बिटल में है, वो DXY में है और वो क्या कर रहा है, क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है, मतलब उसकी एग्जैक्ट हमको पोजीशन पता चल गई, ठीक है। उसी तरह जैसे हम बोल रहे थे कि कोई इंसान के बारे में पता करें, अच्छा वो कौन से देश में है, देश पता चल गया, अच्छा कौन से स्टेट में, कौन से जिले में, उसके बाद लास्ट में पता अच्छा वो जशपुर के इस जगह में रहता है, भागलपुर में रहता है, अच्छा तो अच्छा उसका घर कहाँ है, तो हमको एग्जैक्ट पोजीशन पता चला वो कहाँ है, ठीक है। तो पता चल गया कि जैसे हम इलेक्ट्रॉन की पोजीशन खोजने के लिए हम ऊपर से नीचे की ओर बढ़ते हैं, उसी तरह हम जैसे हम किसी इंसान को पता खोजने के ऊपर से वैसी तरह हम किसी इलेक्ट्रॉन का पोजीशन डिटरमाइन करने ऊपर से नीचे की ओर जो पहुंचते हैं, ठीक है, तो वही क्या है, क्वांटम नंबर। पता चला क्वांटम नंबर की हमें आवश्यकता क्यों पड़ी, क्वांटम नंबर क्या है या उसकी जरूरत क्यों है, क्यों नीड पड़ती है क्वांटम नंबर क्यों पड़ती है, पता चल गया। इलेक्ट्रॉन की एग्जैक्ट पोजीशन, उसकी एनर्जी और उसके स्ट्रक्चर के बारे में पता करने के लिए ही क्या होता है, क्वांटम नंबर की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। अब देखो जैसे अब हमें क्वेश्चन जैसे ये पूछ दिया, एक दो क्वेश्चन देखते हैं। जैसे हम पूछा कि नाइट्रोजन के लास्ट इलेक्ट्रॉन के, ठीक है, नाइट्रोजन के लास्ट इलेक्ट्रॉन का क्वांटम नंबर निकालिए या नाइट्रोजन के लास्ट इलेक्ट्रॉन का पोजीशन निकालिए, ठीक है, एग्जैक्ट पोजीशन क्या है, ठीक है, वो पता करने बोल रहा है। तो नाइट्रोजन का लास्ट इलेक्ट्रॉन कहाँ है, 1s2 2s2 कितना होता है 7, 2s2 2p3, तो क्या आया 2p3, last electron यही इसी ऑर्बिटल में आया है 2p3, तो n की वैल्यू कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। L की वैल्यू तो तुरंत बता सकते हो कौन से ऑर्बिटल के बारे में बोल रहा है, p orbital, तो p orbital के लिए l की वैल्यू कितना होता है 1, ठीक है, ये पता चल गया। तो m की वैल्यू भी तुरंत निकाल सकते हो। M की वैल्यू L के अकॉर्डिंग क्या होता है, -L 0 plus 1 क्या हो जाएगा, -1, क्या होता है -L plus L, तो -1 और प्लस -1 और प्लस 1 के बीच अगला नंबर क्या होगा 0, -1 0 प्लस 1, ये हो गया, ये px हो गया, ये py हो गया, ये pz हो गया। अब इलेक्ट्रॉन कौन सा है, तीसरा, तो पहला इलेक्ट्रॉन ये हो गया, दूसरा इलेक्ट्रॉन हो गया, तीसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ आया, ठीक है। तो देखो पता चल गया कि ये m की वैल्यू क्या होगा, कौन से इलेक्ट्रॉन कौन से ऑर्बिटल में आ रहा है, कौन सा ऑर्बिटल में आ रहा है, pz, ठीक है, किसमें आ रहा है pz। और s की वैल्यू देखो, इसका डायरेक्शन क्या है, क्लॉकवाइज ऊपर है, ठीक है, क्लॉकवाइज है, तो s की वैल्यू यहाँ लिख देता हूँ एस की वैल्यू ये क्या है क्लॉकवाइज, तो एस की वैल्यू क्या होगी प्लस हाफ, ठीक है। तो हम क्या किए चारों क्वांटम नंबर निकाले, हमको पता चल गया कि जो नाइट्रोजन का जो लास्ट इलेक्ट्रॉन है वो n बराबर 2 मतलब कौन से सेल में है, ये एल सेल में है, ठीक है। कौन से ऑर्बिटल में है, पी ऑर्बिटल में है, ठीक है। कौन से पी ऑर्बिटल में है, PZ P orbital में है। और वो किस तरह घूम रहा है, वो क्लॉकवाइज क्या कर रहा है, न्यूक्लियस के चारों ओर क्या कर रहा है, घूम रहा है, ठीक है। तो इस तरह हम क्या कर सकते हैं किसी भी इलेक्ट्रॉन का, ये तो लास्ट इलेक्ट्रॉन को बोला था, उसी तरह अगर चौथे इलेक्ट्रॉन को बोलता, चौथे इलेक्ट्रॉन को बोलता तो हम किसको देखते हैं 2s2 को। चौथे इलेक्ट्रॉन बोलता है तो किसको देखते हैं हम लोग 2s2, चौथा इलेक्ट्रॉन यहाँ आ रहा है, उसी फिर इसके वैल्यू की वैल्यू कितना आएगा 2, एल की वैल्यू एस की वैल्यू कितना है 0, तो एम की वैल्यू कितना हो जाएगा 0, एम की वैल्यू 0, फॉर्मूला से कितना आएगा 0, कितना इलेक्ट्रॉन 2, 1 और 2, दूसरा इलेक्ट्रॉन कहाँ है नीचे, ठीक है। एम की वैल्यू 0, मतलब कौन सा ऑर्बिटल होगा ये एस ऑर्बिटल, एस की वैल्यू क्या है नीचे एंटी क्लॉकवाइज, तो क्या होगा माइनस हाफ, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है तो माइनस। तो कोई भी इलेक्ट्रॉन का हमको पोजीशन निकालने बोला तो हम क्या कर सकते हैं, आसानी से निकाल सकते थे, ठीक है। तो ये क्या है क्वांटम नंबर, ठीक है। ये आपके लिए, आपके बेसिक नॉलेज के लिए और केमिस्ट्री पढ़ने वाले हर स्टूडेंट के लिए सभी क्लास में, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा यूज आने वाला, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो उम्मीद है आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। अगले क्लास में हम लोग क्या देखेंगे, इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे कि हम इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्या क्या पूछा जाता है, किस तरह से पूछा जाता है, तो उसको जानने की कोशिश करेंगे। अब क्या करता हूँ, मैं एक दो क्वेश्चन दे देता हूँ, ठीक है, क्वांटम नंबर निकालने की, आप उसका आंसर निकालेंगे और उसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो प्रॉपर आंसर प्रॉपर कमेंट करते हैं, ठीक है, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं और अपना आंसर कमेंट सेक्शन बताते हैं, ठीक है। तो अच्छी बात है, इससे पता चलता है कि कौन सा बच्चा एक्टिव है और कौन अपना पढ़ाई कंटिन्यू कर रहा है, ठीक है। और कई लोग हैं जो ना तो कमेंट करते हैं, ना लाइक करते हैं, ना तो आंसर बताते हैं, ठीक है। तो मैं उनको कहना चाहूँगा कि आप प्रॉपर जो भी पढ़ाया जाता है उसको अच्छे से पढ़िए और कमेंट में आंसर बताने की कोशिश कीजिए, कमेंट कीजिए, ठीक है, और आंसर बताने की कोशिश कीजिए, चाहे सही हो गलत हो, ठीक है, आप कोशिश कीजिए। उससे क्या होगा, एक तो मुझे पता चलेगा कि आप पढ़ रहे हो, ठीक है, और दूसरी चीज़ आपको पता चलेगा कि आपको ये टॉपिक समझ में आया कि नहीं। तो मैं जल्दी से कुछ क्या करता हूँ, क्वेश्चन दे देता हूँ। तो पहला क्वेश्चन लिख लीजिए कि जो लास्ट इलेक्ट्रॉन ऑफ फास्फोरस, पहला क्वेश्चन है Last electron of क्या ले लूँ, फास्फोरस ना ले फ्लोरीन, ठीक है। फ्लोरीन के लास्ट इलेक्ट्रॉन का चारों क्वांटम नंबर की वैल्यू निकालना है आपको। दूसरा क्वेश्चन है फोर्थ इलेक्ट्रॉन ऑफ पोटेशियम, ठीक है, पोटेशियम के चौथे इलेक्ट्रॉन का चारों क्वांटम नंबर की वैल्यू निकालना है। उसी तरह और एक दो क्वेश्चन देता हूँ। थर्ड नंबर क्वेश्चन है 3d5 orbital का चारों क्वांटम नंबर की वैल्यू निकालना है, ठीक है। चलो ये तीन ही क्वेश्चन, अगले क्लास में हम इससे रिलेटेड और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन को क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये तीनों क्वेश्चन का आप आंसर जरूर बताइएगा, ठीक है। चलो thank you.